चले अगली खबर की औरों करलेट वक्त की अगली खबर मुरेना से आपको बता रहे हैं जहाँ पर पठाका फैक्टरी में भीशो और धमाका हुआ है और धमाके की वज़े से तीन लोगों की मौकेपारी मौत हो गई है जबकि चाम लोग गंबी रूप से घायल हुए हैं प्लास्ट होने से तीन लोगों की मौकेपारी मौत हो गई है जबकि चार गंबी रूप से घायल है धमाका इतना जबर्दस था कि जिस बिल्डिंग में पठाके बनाए जा रहे थे वो पूरी तरह से जमी दोस हो गई पठाका बना रहे कई लोग मलबे में दप गए जिसके कारांटीन की मौत हुई वही चार लोगों की हालत गंबीर पताई जा रही है हाथसा गुरुबार सुभा नौ बजे बानमोर कजबे के पास जयत पुर्दा में हुआ हाथसा इतना जबर्दस था कि तीन लोगों की घटना इस्थलपरी मौत हो चुकी है जबकि चार लोग गंबीर पताई हैं बिंडिंग गरी है कई लोग मलवे में दब गए हैं इन गंबीर घायलों को मुरेना के लिए जलास्पताल के लिए रैफर भी कर दिया गए जहां पर उनका इलाज ज़ारी है लेकिन घटना इस्थलपर तीन लोगों की मौत हो चुकी ह आप देख रहे हैं तश्पीरों में हम आपको दिखा रहे हैं कितना जबरदस्त ये धमाका है पूरी बिल्डिंग जमी दोज हो गई है और इस बिल्डिंग के जमी दोज होने से तीन लोगों की घटना इस्थल पर मौत हो गई है जबकि चार लोग मलवे में दब गए हैं गबी रूप से घायल हुए हैं इनको जल अस्पताल के लिए रहफर कर दिया गए तो घटना इस्थल की तस्वीरे जहाँ पर ये बिल्डिंग जो है गिर गई है जिसमें कई लोग मलवे में दब गए थे हाला कि जो है टीन भी वहाँ पर पहुची है प्रशासनी कमला वहा रेस्क्यू टीम आपर पहुची हुई है गंबीर घायलों को जो है अस्पताल के लिए रवाना कर दिया गया है जहाँ पर उनका इलाज अब शुरू किया गया है और वहीं तीन लोगों की इस हाथसे में मौत हो चुकी है तो ये भीशर धमाका जिसकी वज़े से पूरी बि ये तस्वीरें आपको बता रहे हैं जहाँ पर पडाका फैक्टरी में बीशर धमाका हुआ और इसकी वज़े से पूरी बिल्लिंग गिर गई पूरी बिल्लिंग जमीतोस हो गई और साथसे में तीन लोगों की घटना स्थल पर ही मौत हो गई है जब कि चाव लोगों की हाल गंबीर बताई जा रही है जोने रेस्क्यू टीम ने